दूसरे संयुक्त विजेता हैं श्रीश्री ठाकूर अनुकूल चंद्र आश्रम सक्संद देवगर जार खड़ देवगर के श्रीश्री ठाकूर अनुकूल चंद्र आश्रम में जल प्रबंधन को लीकर ऐसी मुहिम चलाए गई कि अब ये आश्रम बरसाती पानी को जमा करने का भी बड़ा केंद्र बन गया है यहां वी वायर तक्नीक के जरिए आश्रम की सणकों पर बहने वाले पानी को रेन वाटर हावेस्टिंग सिस्टम के जरिए एक अट्टा किया जाता है सचसंग आश्रम के परिसर में हर एक पचास फीट पर एक कुवा बनाया गया है ऐसे पचास कुवों, तीन बोर्वेल, एक तलाब और एक वाटर ट्रीटमेंट प्लांट की बदालत ना सिर्फ इलाके के भूजल स्तर में सुधार आया बल्कि आठ नौ करोर लीडर पानी को जमा तरने की शमता भी विक्सित हुई इससे आश्रम में रहने वाले धाई हजार लोगों को गर्मियों में होने वाली पानी की किल्लत से चुटका राविला यहां वाटर रिसाइक्लिंग के जरिये रोजाना 20 घं मीटर पानी उपलब्द रहता है इसका इस्तेमाल किचन गार्डन के अलावाश्र धलों के बर्दन दोने में होता है पानी की एक-एक बूद के सदुपयोग की इस मिसाल के लिए सचन आश्रम देगघर को बेस्ट इंस्टिउशन फर सक्सेस्फुल कैंपस दूजिज की काटिगरी में प्रत्रम को रस्कार से सम्मानिक किया जाता है जाता है झाल झाल